तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमें दिया है two concentric circles are of radii five centimetre and three centimetre means दो सर्कल है हमारे पास जिनका सेंटर सेम है और वो सेंटर कितना मान लिया है? ओ और जो छोटा वाला सर्कल है उसकी रेडियस है थ्री और बड़ा वाला जो सर्कल है उसकी रेडियस कितनी है? Five find the length of the chord of the larger circle which touches the smaller circle means हमें कॉर्ड की लेंथ बतानी है, जो बड़े वाले सर्कल के लिए तो कॉर्ड है, लेकिन छोटे वाले सर्कल को वो टच कर रही है। टच करने का मतलब छोटे वाले सर्कल के लिए क्या हो जाएगी वो? छोटे वाले सर्कल की हो जाएगी वो टेंजेंट। देखो तो कैसे बनाएँगे हम। यहाँ पर एक लाइन बनाते हैं और ये जो लाइन है, ये बड़े वाले सर्कल के लिए तो क्या हो गई है? कॉर्ड। और छोटे वाले सर्कल के लिए क्या है ये टेंजेंट, क्योंकि छोटे वाले सर्कल को तो ये टच करती हुई जा रही है। और जो बड़ा वाला सर्कल है, इस बड़े वाले सर्कल में यहाँ से यहाँ तक ये क्या हो गई कॉर्ड। अगर ये दोनों तरफ़ बाहर भी निकल जाती तो ये सीकेंट होती, लेकिन हमें कॉर्ड बताइए तो ये सर्कल के अंदर ही लाई करेगी। उसके बाद हम क्या करते हैं इसके अंदर, जो हमें दो रेडियाई बनाए थे, बताए थे, एक फाइव सेंटीमीटर एक थ्री सेंटीमीटर, तो उसको बनाते हैं। मान लो पहले इसका मैंने नाम दे दिया, इसका नाम दे दिया ए पॉइंट और यहाँ पर क्या दे दिया बी पॉइंट। तो हम यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट को मान लेते हैं, मान लीजिए इस पॉइंट का नाम क्या हो गया सी। तो यहाँ पर ओ से सी को हमने क्या कर दिया ज्वाइन, ठीक है, और यहाँ से ओ से ए को क्या कर दिया ज्वाइन। उसके बाद आपको यहाँ पर एक चीज दिख रही होगी कि ये हो गई हमारे पास बड़े वाले सर्कल की रेडियस, तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी फाइव सेंटीमीटर। ये यहाँ से यहाँ तक ओ सी क्या हो गई, ये छोटे वाले सर्कल की रेडियस, तो ये कितने की हो जाएगी, ये हो गई थ्री सेंटीमीटर। उसके बाद जब छोटे वाले सर्कल पे आप ध्यान दोगे तो ये ओसी वाली जो लाइन है ये ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर होगी बाय यूजिंग थ्योरम 10.1 कि टेंजेंट और रेडियस के बीच में परपेंडिकुलर बनता है, मींस ये वाला एंगल कितने का हो जाएगा 90 डिग्री का। जब ये एंगल 90 डिग्री का होगा तो इस वाले ट्राइंगल में ए सी ओ में हम क्या लगा देंगे पाइथागोरस थ्योरम, और वहाँ से क्या निकाल लेंगे ए सी, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे अब बड़ा वाला सर्कल, तो बड़े वाले सर्कल के लिए क्या है, ये बड़े वाले सर्कल की है कॉर्ड, और ये जो कॉर्ड होती है अगर सेंटर से परपेंडिकुलर आता है तो उस कॉर्ड को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। ये हमने नाइन में नाइन्थ क्लास में थ्योरम पढ़ी थी, perpendicular from the centre bisect the chord, means जितना हिस्सा एसी होगा उतना ही हिस्सा क्या होगा सीबी। तो हमारा जितना एसी आ रहा होगा उतना ही हम क्या बना देंगे, उतना ही होगा हमारा सीबी। उसके बाद दोनों को प्लस कर देंगे तो हमारे पास ये ए बी आ जाएगी, और यही हमसे पूछी है जो कि लेंथ ऑफ द कॉर्ड है, ठीक है। ये चीज आप समझ गए होंगे। अब देखो इसमें हमें सॉल्व करना कैसे है। तो सबसे पहले आप ये चीज लिखोगे कि ओसी जो है, here OC is perpendicular to AB, और इसके आगे रीजन क्या लिखेंगे, जो हमारी थ्योरम है उस थ्योरम को हम लिख देते हैं, जो थ्योरम 10.1 है, ठीक है। ये थ्योरम हमने लिख दी। तो इसका मतलब ये जो ट्राइंगल है हमारा ओ ए सी, ये राइट एंगल ट्राइंगल हो गया, तो in right triangle जिसका नाम क्या है? ओ ए सी। तो इस ट्राइंगल के अंदर अगर यहाँ 90 डिग्री है, इसके सामने हाइपोटेनस हो गई ओ ए, तो ओ ए का स्क्वायर इक्वल टू ए सी का स्क्वायर प्लस ओ सी का square, A C square plus O C square. Value put कर लो, ओ ए की जगह क्या रख देंगे हम? 5 इक्वल टू ए सी की जगह कितना रख देंगे वो तो हमें निकालनी है, तो उसको हम ऐसे ही लिख देते हैं। ओ सी कितनी है वो है हमारे पास 3, 5 का स्क्वायर कितना हो गया 25 equal to A C square plus 3 का स्क्वायर हो गया 9। ये प्लस का 9 इधर भेज दो तो इधर की तरफ जब आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का 9। 25 में से जब 9 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा 16 equal to A C square. Square हटाकर क्या चढ़ा देते हैं रूट, या फिर दोनों तरफ हम क्या लगा देते हैं, इधर भी रूट लगा देते हैं इधर भी रूट लगा देते हैं, बात एक ही है। इधर से स्क्वायर हटाकर इधर रूट चढ़ा दिया तो ये आ गया 16 इक्वल टू ए सी। 16 किसका रूट होता है वो होता है 4 का, तो इसका मतलब ए सी हमारे पास कितनी आ गई, ये आ गई 4 सेंटीमीटर। उसके बाद आप क्या काम करने वाले हो, अब ये जो है ए सी बी ये कॉर्ड है बड़े वाले सर्कल की, तो यहां पर अब हम लिखते हैं, ध्यान से देखो, here A B is the chord for the bigger circle, ठीक है, बड़े वाले सर्कल के लिए क्या है ये कॉर्ड है, और ये जो ओ सी है ये परपेंडिकुलर है ए बी पर, तो इसका मतलब हम ये चीज लिख सकते हैं कि जितनी ए सी होगी उतनी ही सी बी होगी। ए सी इक्वल टू सी बी, और ए सी अभी निकालिए कितने की है, 4 सेंटीमीटर की। इसके आगे इसका रीजन जरूर लिखना पड़ेगा आपको कि ये दोनों इक्वल क्यों है, ठीक है। उसके लिए नाइन्थ क्लास वाली जो थ्योरम है उसे हम लिखते हैं। ये हमने थ्योरम लिख दी, perpendicular from the centre bisect the chord. Bisect मतलब दो बराबर हिस्से करता है ये परपेंडिकुलर जब इस कॉर्ड के ऊपर गिरेगा। तो ए सी और सी बी को प्लस करके हमारे पास ए बी आ जाएगी। तो अब हम निकालते हैं now A B equal to क्या होगा, ए सी प्लस सी बी, और ए सी और सी बी दोनों के दोनों इक्वल है, मीन्स ये भी 4 का है ये भी 4 का है, तो 4 और 4 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 8 सेंटीमीटर। तो देयरफॉर हमारे पास लेंथ ऑफ द कॉर्ड कितनी आ गई, यहां पर आप लास्ट में लिख दोगे लेंथ ऑफ द कॉर्ड, ठीक है, length of the chord is 8 centimetre.